आ, ये मैं एक श्लोक पढ़ रहा था <clears throat> अलंकार कौस्तुभ से, जो कि कवि कर्णपूर्ण दास जी ने लिखी है। कवि कर्णपूर्ण दास जी शिवानंद सेन के पुत्र थे। शिवानंद सेन जी नित्यानंद प्रभु के पार्षद हैं। इस किताब में एक श्लोक कवि कर्णपूर्ण दास जी उद्धृत कर रहे हैं, जो श्रीमती राधा रानी ने बोला है जब कृष्ण भगवान द्वारका चले गए। <clears throat> श्रीमती राधा रानी, वैसे तो ये सब्जेक्ट्स बहुत हाई फाई सब्जेक्ट्स हैं जो कि डिस्कस करने लायक नहीं है, बट ये जो श्लोक है ये मुझे इतना अच्छा लगा कि मैंने सोचा कि आपसे शेयर करूं। वो अच्छा इसलिए लगा क्योंकि आ, जो हम आ, जो हम सीखना चाहते हैं, जो बताना चाहते हैं, वो एग्जैक्टली क्लियर है श्लोक में। क्या सीखना चाहते हैं, क्या बताना चाहते हैं? हम बताना चाहते हैं Krishna Consciousness, कि हम शुद्ध रूप से Krishna Consciousness प्रैक्टिस कैसे करें कि जिससे भगवान की प्राप्ति हो सके। श्रीमती राधा रानी Prabhupada कह रहे हैं कि वो प्योर डिवोटी हैं भगवान की, टॉप मोस्ट प्योर डिवोटी, भगवान की परम शुद्ध भक्त, उनसे ऊपर कोई भक्त नहीं है। और इसीलिए श्रीमती राधा रानी कृष्णा कॉन्शियस हैं, <clears throat> top most Krishna consciousness Shrimati Radha Rani. तो अगर हमें सीखना है कृष्णा कॉन्शियस कैसे बने, तो श्रीमती राधा रानी का अनुगमन और अनुगत्य करना ही चैतन्य महाप्रभु ने हमें शिक्षा दी है। तो जैसा वो सोच रही हैं, जैसा उनका मूड है, जैसे उनके भाव हैं, अगर हम भी उसका अनुसरण करें, अनुकरण नहीं, तो हम भी भगवान को संतुष्ट और प्लीज़ कर सकते हैं और उनको प्राप्त कर सकते हैं। तो वो क्या सोच रही हैं, ये इस बताने से पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि वो जो सोच रही हैं वो उनकी दीनता है, मगर जो उनके लिए दीनता है वो हमारे लिए सत्य है। ये बात ध्यान रखने वाली बात है। वो तो उन उनके लिए एप्लीकेबल नहीं है जो वो बोल रही हैं, मगर श्रीमती मगर दीनता का मतलब यही होता है कि व्यक्ति अपने आप को बद्ध समझ के, आ, अपने आप को बद्ध, मुक्त होते हुए भी अपने आप को बद्ध समझता है और फिर और फिर भगवान से प्रे करता है। तो श्रीमती राधा रानी तो मुक्त क्या, वो तो स्वयं कृष्ण ही है, मगर वो दीनता में अपने आप को बद्ध जीव समझ रही हैं और फिर भगवान से प्रे कर रही हैं। मगर उनकी प्रेयर्स हमारे लिए बिल्कुल एप्लीकेबल है, हमारे लिए बिल्कुल समीचीन है, हमारे लिए बिल्कुल, हमारे ऊपर बिल्कुल फिट बैठती है, क्योंकि हम तो पहले ही बद हैं। <clears throat> तो वो क्या कह रही हैं, दुरापोयम कृष्ण सहज तरलम मानसम इदम सुदुर्बारह कामो गुरुत्तर करालो गुरुजनः नवीनैषोत्कंठा नवमपि वयोनाति चतुरः सखीलोको हाधिक भवतु कथम आधिर उपशमः। तो वो कह रही हैं कि <clears throat> आ, मेरे लाइफ में बहुत ज़्यादा दुख है, दुखी हैं वो, she is unhappy. और वो इससे ये भी सिखा रही हैं कि हम जो हैं, अगर हमें भगवान को प्राप्त करना है तो प्राप्त करने का रास्ता दुख है, सुख नहीं है, दुख है। और वैसे भी हम भगवान से दूर बैठे हैं तो ये एक हैप्पी न्यूज़ नहीं है, सैड न्यूज़ है। सो, किस बात का दुख है उनको? <clears throat> वो कह रहे हैं दुरापोयम कृष्ण। वो कह रही हैं कि ये श्लोक संख्या 212 है <clears throat> बाय the way. दुरापोयम कृष्ण, कृष्णा बहुत दूर है, बहुत दुर्लभ है, बहुत कठिन है उनको प्राप्त करना, क्योंकि वो कृष्ण है, वो भगवान है। वो ब्रह्मा शिव भी उनको प्राप्त नहीं कर पाते, लक्ष्मी भी प्राप्त नहीं कर पा रही, तो हम कौन है? सो बहुत दुर्लभ है उनको प्राप्त करना। और <clears throat> आ, तो भाई आप कहोगे वेल आ, हम उनकी भक्ति करेंगे और उनकी कृपा से उनको प्राप्त कर जाएंगे, मगर श्रीमती राधारानी के लिए नहीं। रापोयम कृष्ण सहज तरलम मानसमिदम। प्रॉब्लम ये है कि हाँ, उनकी भक्ति करके उनकी कृपा से उनको प्राप्त कर सकते हैं, तब वो सुलभ हो जाते हैं, बट मेरा मन सहज तरलम, मेरा मन बहुत तरल या चंचल है और भगवान में लग ही नहीं रहा, तो भक्ति क्या होगी? भक्ति करने के लिए पहले लगाना तो पड़ेगा ना मन, वो ही नहीं लग रहा, ना नाम में लग रहा है, ना काम में लग रहा है, कृष्ण काम में <clears throat> ना भक्तों में लग रहा है। सो, अगर <clears throat> मन लग भी गया, राधा रानी कह रही है, एक तो ये तो बड़ी प्रॉब्लम, मन लग नहीं रहा, उससे ऊपर एक और प्रॉब्लम है कि कि मन में बहुत करोड़ों इच्छाएं हैं। सुदुर्वारा कामो गुरुत्तर, काम वासना गुरुतर रूप से मन में विद्यमान है। काम वासना इतनी भयंकर रूप से मन में विद्यमान है। यहाँ पे काम से मतलब क्रोध, लोभ, मोह, द्वेष, सब कुछ।
कि वो इच्छाएं मन लगाना भी चाहें तो मन को लगने नहीं दे रही। ये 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 भी प्रॉब्लम है बहुत बड़ी। <clears throat> और <clears throat> फिर उसके बाद करालो गुरुजनः, और गुरुजनों की के उपदेश मुझे बहुत कठोर लगते हैं और उनकी बात मानने का मन नहीं करता। हाँ, इच्छाएं नष्ट हो सकती हैं मगर वो होंगी कैसे जब गुरु के आदेश फॉलो करेंगे, मगर गुरु के इंस्ट्रक्शंस, हाँ, राधा रानी कह रही है मुझे बहुत कठोर लगती है, बहुत स्ट्रांग लगती है। करालो गुरुजनः, करालो, कराल, कराल मतलब जैसे कि एक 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 कैंची की तरह लगती है, तो मैं सुनना नहीं चाहती उनका। सो ये इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम है, भगवान कैसे प्राप्त होंगे इन प्रॉब्लम्स के होते हुए। बट सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है, दुख इस बात का है कि नवेने शौत कंठा नवमपि वयोनाति चतुरः, कि हृदय में भगवान को प्राप्त करने की प्रगाढ़ इच्छा है। अब दो बातें हो गई, एक तो भगवान को प्राप्त करना, भगवान की प्राप्ति की संभावना एक तरफ, दूसरी तरफ भगवान को प्राप्त करने की इच्छा है। तो भगवान को प्राप्त करने की इच्छा तो है मगर भगवान को प्राप्त करना संभव लग रहा है। इससे राधा रानी कह रही है इस चीज़ से मैं बहुत दुखी हूँ और परेशान हूँ। सखी लोको हाधिक, <clears throat> मुझ पे धिक्कार है और मैं आ, कथम आधे रूपशम, मेरा दुख दुख ये शांत कैसे होगा मुझे नहीं पता, ये तो असंभव। मन कर रहा है प्राप्त करने का मगर प्राप्त करना संभव लग रहा है, तो ये तो दुख की बात है ना, ये तो परेशानी की बात है। शांत कैसे होगी परेशानी ये पता नहीं मुझे। ये श्रीमती राधा रानी कह रही हैं इस श्लोक में। और ये श्लोक, ये मूड है, एक डिवोटी का ये मूड होना चाहिए, गौड़िया वैष्णव का ये ही भाव होना चाहिए। दो, हाँ, तो तो पिक्चर के दोनों साइड पता होने चाहिए। एक साइड तो भगवान को प्राप्त करना संभव है, दूसरी तरफ भगवान को प्राप्त करने की इच्छा है, और उससे जो दुख उत्पन्न होता है वो दुख फिर सारे पापों को जला देता है, वो दुख सारे अनर्थों को नष्ट कर देता है, वो दुख सारी आसक्तियों को काट देता है हृदय से, और वो ही दुख हृदय को परम शुद्ध बना देता है। यही चैतन्य महाप्रभु की शिक्षा है और यही चैतन्य चरितामृत है, यही गौड़िया वैष्णविज्म है, यही Krishna Consciousness है। मगर उस दुख को हृदय में ही रखना चाहिए, उसको बाहर नहीं दिखाना चाहिए, क्योंकि उस दुख को आप बाहर दिखाओगे तो वो दुख दुखी नष्ट हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। सो इसलिए ये श्लोक मैंने सोचा था आपसे शेयर करूं। ये बिल्कुल पिन पॉइंट करता है गौड़िया वैष्णव मूड को। बाहर से तो हम बाहर से तो हम नए भक्त की तरह रहते हैं, <clears throat> हमेशा जप करते हैं, सेवा करते हैं, खुश रहते हैं, मगर अंदर से ये परेशानी और दुख नित्य रूप से सततम कीर्तयन्तो माम, सतत चलती रहती है। और यही दुख एक एसिड की तरह काम करता है और सारी गंदगियाँ डिसॉल्व कर देता है और व्यक्ति परम शुद्ध हो जाता है। Hare Krishna. Srila Prabhupada की जय।